इस वीडियो में हम बात करेंगे GT versus BLR Dream11 prediction के बारे में, यानी गुजरात टाइटंस और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच में जो मैच 43 आईपीएल 2022 का आज आपको खेला जाता दिखेगा उसके बारे में। पहले दोस्तों आपको ये बताना चाहूँगा, जो लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। फाइनल सब टॉस के बाद जो अपडेट होता है वहीं पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। ठीक है, तो दो लाख पैंतालीस हज़ार लोग हमारे वेरीफाइड टेलीग्राम चैनल में जुड़ चुके हैं। यदि आप उनमें नहीं आते तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन या फिर टॉप के कमेंट, सबसे ऊपर के कमेंट से आप हमारे टेलीग्राम चैनल में आ सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों आपको ये भी बताना चाहूँगा बिल्कुल कि अगर आपने यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से कर दे, क्योंकि मैं वहाँ के लिए ही आपको रेकमेंड करूँगा कि सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो, ताकि जब मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन और नॉलेज जो होती है वीडियोस की वो आप ग्रहण कर सको, वो आप पा सको। ठीक है, ब्रबॉर्न स्टेडियम मुंबई में मैच खेले जाने वाला है। अच्छा ग्राउंड है बल्लेबाजों के लिए, लेकिन कुछ मैचेस में अगर आप देख रहे हो स्पिनर्स गेम में आने लगे हैं। वो होना ही था, क्योंकि अमूमन तौर पे आप देखोगे जब एक ही पिच पे मैचेस ज़्यादा होंगे तो आपको वो देखने को मिलेगा। हर ग्राउंड में पांच पिचेस रखी गई हैं वानखेड़े को छोड़कर, तो अगर कोई यूज्ड विकेट होगी तो उस पर आपको स्पिन देखने को मिलेगी। वो इन्फॉर्मेशन मैं आपको सात बजे के बाद ही टेलीग्राम पर दे पाऊंगा। इनफैक्ट ये मैच साढ़े तीन है तो मुझे सात बजे नहीं कहना चाहिए, तीन बजे के बाद आपको मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों दोपहर का गेम है, दोपहर के गेम में हमेशा थोड़ा सा स्पिन ज़्यादा फैक्टर रहता है, तो ये चीज़ देखकर चलेंगे आप। दोस्तों अगर हम करंट आईपीएल के मैचेस देखें, मैच नंबर टू यहाँ पे आपको देखने को मिला, decent scoring match, seven high scoring, eleven high scoring, sixteen भी हाई स्कोरिंग, सब में फास्ट बॉलर्स ने डोमिनेट किया है दोस्तों, लेकिन कुछ कुछ ट्रेंड चेंज होगा जो आपको मैं पहले बता चुका हूँ। स्कोरिंग बन रही है, लेकिन आप देखो यहाँ स्पिन को गेम आया, ठीक है। ऑफकोर्स ये जो मैच था कब का था, आफ्टरनून का था, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आफ्टरनून में स्पिन का फैक्टर आता है, ये प्रूफ है आपके लिए। देन अगेन आपको वही कहानी, फास्ट भी दिखी आपको, रन्स भी देखने को मिले। इस मैच में आपको स्पिन भी देखने को मिली, लेकिन रन्स काफ़ी बने राजस्थान कोलकाता के मैच में। देन थोड़े से लोअर स्कोरिंग मैचेस हुए। आपको मैं बता रहा हूँ कि देखो विकेट अगर यूज्ड वाली यूज़ होगी तो कहीं ना कहीं रन्स कम बनेंगे। देर आर टू मैचेस जिसमें टीम पहले बल्लेबाजी करने वाली तंग हुई और स्पिनर्स को यहाँ डोमिनेशन मिली, यहाँ फास्ट को डोमिनेशन मिली। पीयूष भाई एक मैच में स्पिन, एक मैच में फास्ट, क्या दिक्कत है? देखो सनराइजर्स का तो आपको पता है स्ट्रेंथ ही फास्ट बॉलिंग है। यहाँ पे दिल्ली ने अपने स्पिनर से पंजाब को चोक किया था, कुलदीप यादव, अक्षर और इवन ललित यादव को यूज़ करके। कहीं ना कहीं आप देखोगे यहाँ पे पहले दो मैचेस जो हुए हैं वो हाई स्कोरिंग है, लेकिन पिछले जो दो मैचेस हुए हैं थोड़े से लोअर स्कोरिंग गए हैं। ये रीज़न है यूज्ड विकेट। कहीं ना कहीं अगर फिर से यूज्ड विकेट को यूज़ किया जाएगा, जिसको पहले ही चालीस ओवर के लिए इस्तेमाल करा हो, तो कहीं ना कहीं तो फिर बल्लेबाजों को थोड़ी मुश्किल आएगी। एक सौ उनतीस में से पचहत्तर विकेटें दोस्तों फास्ट को गई हैं, छियालीस स्पिन को। आफ्टरनून गेम है, स्पिन को अंडररेट नहीं करेंगे हम, ठीक है। अभी दोस्तों मैं आपको आगे लेके जाना चाहूंगा वेन्यू स्टैट्स की तरफ। इस ग्राउंड पे गुजरात की टीम ने एक ही मैच खेला है, मैं आपको दिखा भी देता हूं, आपको अभी देखने को मिलेगा। पंजाब के सामने गुजरात का मैच था जो गुजरात ने लास्ट बॉल पे चेस किया था तवतिया की बदौलत। इसीलिए आपको यहाँ पे राहुल तवतिया का एक मैच तेरह जरूर दिख रहा है, लेकिन वो दो सिक्सेस बहुत काम के थे इनके। गिल साहब ने नाइन्टी सिक्स किए थे, फाफ दो मैच चालीस, साई सुदर्शन पैंतीस, पांड्या सत्ताईस, विराट सत्रह, दिनेश ग्यारह, प्रभु देसाई पंद्रह, मैक्सवेल बारह यहाँ पे और शबाज अहमद सात, मिलर छः। कुछ ऐसे इनके स्कोरिंग रही है।
बॉलिंग में राशिद खान ने यहाँ पे एक मैच में तीन विकेट निकाले थे दोस्तों, ध्यान रखिएगा। नलकंदे ने एक मैच में दो विकेट निकाले थे, हर्षल ने एक मैच में एक विकेट, शमी एक मैच एक, लॉकी फर्गसन एक मैच एक, हार्दिक एक मैच एक विकेट। अब आप देखिए कि गुजरात टाइटन के हर प्लेयर का रोल और रिसेंट फॉर्म। फॉर एग्जाम्पल अगर आप रोल्स देख रहे हो तो इससे आपको इस्तेमाल करना है कौन राइट हैंड बैट्समैन है, कौन लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और क्या उनके रिसेंट फॉर्म बिफोर आईपीएल थे। इसके बाद दोस्तों मैं आपको लेके जाना चाहूँगा आठ में से सात विन जो गुजरात ने किया उसके ऊपर बहुत बढ़िया रहे हैं। लास्ट मिनट चेजेस भी इन्होंने किए। आप पिछला मैच देख लो, राशिद ने जो स्कोरिंग करी थर्टी वन not out, उससे पिछला मैच देख लो डेविड मिलर ने जिताया एक बार, इनको तवतिया दो बार हेल्प कर चुके हैं, इनके जो तेरह नवाद है, चालीस नवाद है, तो और ये तेरह नवाद तो था भी इसी ग्राउंड पे। तो कहीं ना कहीं आपको मैं बता दूं गुजरात की टीम हर मैच में कुछ ना कुछ देख कर विन कर ही लेती है लास्ट में आकर। वैसे देखा जाए बेंगलोर एक कड़ी चुनौती देती है, क्योंकि देखो कड़ी चुनौती क्या होता है यार, कड़ी चुनौती होता है, कड़ी चुनौती देती है क्योंकि भाई इंपॉर्टेंट टीम है यहाँ पे गुजरात टाइटंस। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इनका टॉप ऑर्डर शुभमन गिल, साहा, हार्दिक काफ़ी अच्छा कर रहा है। बाकी के कुछ बड़े प्लेयर जैसे फाफ, विराट कोहली से एक्सपेक्टेड जरूर है, लेकिन काम अभी तक गुजरात के टॉप ऑर्डर के प्लेयर आए हैं। अब डेविड मिलर इनके पास नंबर चार पे है, तो भाई टीम की स्ट्रेंथ जो है वो है इनकी बॉलिंग, लेकिन बल्लेबाज थोड़ा सा भी अगर सपोर्ट दे देना, इनकी बॉलिंग लाजवाब है। आप देखो जिस बॉलिंग लाइनअप में राशिद खान हो, Lockie Ferguson, Mohammed Shami, Alzarri Joseph और इवन यश दयाल, सिक्स्थ बॉलर के तौर पे राहुल तेवतिया और सेवंथ बॉलर पे हार्दिक पांड्या, जिन्होंने बोल दिया जरूरत पड़ने पर ही वो ओवर करेंगे, तो अगर जरूरत नहीं पड़ती तो वो ओवर नहीं डालेंगे, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। मैंने लास्ट मैच में भी आपको बताया था। बॉलिंग में लाजवाब मोहम्मद शमी तेरह विकेटें निकाल चुके हैं ऑलरेडी, फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ और सेवनटीन्थ ओवर। ये फर्स्ट थर्ड को देख के आपको पता लगता है इनका जो ओवर है विराट कोहली और फाफ डु प्लेसी को जाएगा। सो अगर आप उनको बैक कर रहे हो तो आपको यहाँ पे शमी को बैक नहीं करना, लेकिन अगर आप उन दोनों में से किसी एक को ड्रॉप कर रहे हो, वैसे मैचअप्स देखोगे ना, शमी ने चार बार विराट को आउट किया है, इवन फाफ को, तो ये चीज़ आपको देख के चलनी होगी, आप क्या समझ के चल रहे हो। लॉकी फर्गसन आठवां, दसवां, चौदहवां और बीसवां, इसके बावजूद लास्ट मैच विकेटलेस गए थे। लॉकी का क्या है, एक मैच में सुपर हिट जा रहे हैं, एकदम बढ़िया दो तीन विकेट, एक मैच में सुपर फ्लॉप जा रहे हैं, अभी तक ये कहानी रही है। राशिद खान के पास आठ विकेट है, यश दयाल पास सात विकेट, अल्जारी पास चार विकेट, जिनमें आप देखोगे कि पिछले तीन मैच ही खेले हैं, लेकिन वो ओवर अच्छे खासे डाले, सोलहवां उन्नीसवां ओवर तो इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। हार्दिक को लास्ट मैच में जरूरत नहीं पड़ी बॉलिंग की, ना ही जरूरत पड़ी राहुल तेवतिया को। गुजरात टाइटंस के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, हर एक प्लेयर का आप रिकॉर्ड देख रहे हो दोस्तों, हर प्लेयर का रिकॉर्ड यहाँ लिखा गया, कोई भी प्लेयर मिस नहीं किया गया। एक इनके जो स्पिनर है मुझे बहुत पसंद है, रवि श्रीनिवासन साई किशोर, अभी तक मौका नहीं मिला, अड़तीस मैच में फोर्टी थ्री विकेटें हैं, ये बढ़िया प्लेयर हैं। दूसरे इनके पास ऑफ स्पिनर भी यहाँ पे मौजूद है जयंत यादव, हालांकि इनको ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिली नहीं, अब सामने लेफ्ट हैंडर ज़्यादा हैं तो अपॉर्चुनिटी मिलती है। क्या बेंगलोर की टीम में लेफ्ट हैंडर है, अभी हम चेक कर लेंगे।
अपने एक जो ओपनर लेफ्ट हैंडर है अनुज रावत को तो इन्होंने बाहर कर दिया और ऐड किया था यहाँ पर इन्होंने एक ऐसे बल्लेबाज को जो कि आपको रजत पटीदार, जो कि काफ़ी तगड़ी फॉर्म में थे रणजी ट्रॉफी में, 142 और 86 का स्कोर रणजी ट्रॉफी में रिसेंटली करके आए। लेकिन टी ट्वेंटी फॉर्मेट अलग है दोस्तों, वहाँ बॉलिंग उतनी नहीं खेलने को मिलती, लेकिन रजत ने ठीक ठाक आप कह सकते हो मिडल स्कोरिंग करी थी लगभग। यहाँ पे आप देखोगे तो वन डाउन पे आपको देखने को मिल जाएंगे। सो लेफ्ट हैंडर की जगह राइट हैंडर एक आ गया है, फिर भी टीम में आपको यहाँ पे लमरोर अगर आते दिख जाएँ तो लेफ्ट हैंडर बढ़ जाएगा। इसके अलावा ज़्यादा लेफ्ट हैंडर्स नहीं खेल रहे, शबाज ही नीचे आते हैं। एक राइट हैंड डोमिनेंट टीम है तो आपको लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स सामने के ध्यान रखने हैं। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स सामने में केवल और केवल रवि श्रीनिवास साई किशोर है। अगर रवि श्रीनिवासन साई किशोर खेलते हैं तो ट्राई कर लेंगे, अदरवाइज वही लेग स्पिनर आपको मिलेंगे राशिद और साथ में राहुल तेवतिया। तो अब यहाँ पे अब बेंगलोर के आप हर प्लेयर का रोल देख सकते हो, आप रिसेंट स्कोरिंग देख सकते हो। बेंगलोर की टीम खराब नहीं है। टॉप ऑर्डर अगर चले तो मुझे लगता है बेंगलोर की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन पिछले दो मैच में वो क्यों हारे हैं, क्योंकि उनका टॉप ऑर्डर काफ़ी फ्लॉप रहा। पाँच और तेईस फाफ, जीरो जीरो नौ यहाँ विराट कोहली, रजत पाटीदार सोलह, मैक्सवेल बारह जीरो। इन चारों में से एटलीस्ट एक को तो चलना होगा और प्रेफर रहेगा अगर फाफ और विराट में से कोई चले, ताकि मैक्सवेल अपनी नेचुरल फिनिशिंग कर पाएँ। लोअर ऑर्डर के प्लेयर इनके शाहबाज ने फिर भी कंट्रीब्यूट किया, दिनेश कार्तिक ने कंट्रीब्यूट किया, हसरंगा हर्षल भी बल्लेबाजी कर लेते हैं। So it's not a bad team, मेरे हिसाब से बढ़िया बल्लेबाजी है, लेकिन थोड़ा सा टॉप ऑर्डर को स्टेप अप करना होगा। अब हम देखेंगे अगर रन्स तो यहाँ फाफ ने दो मैच में 88 किए हैं और एक में 96। इसके अलावा अगर आप देखोगे विराट 41 48, इनके भी दो मैच अच्छे गए। शबाज ने रेगुलर स्कोरिंग करी है जब जब मौका मिला है। प्रभु देसाई ने एक ही मैच किया, इनकी जगह मैं देखना चाहता हूँ महिपाल लोमरोर को, लेकिन ये टीम चेंज क्यों नहीं कर रही मुझे समझ नहीं आ रहा। वैसे ही लेफ्ट हैंडर की टीम में कमी है, पता नहीं क्यों ये नहीं खिला रहे महिपाल लोमरोर को। ठीक है, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर वनिंदु हसरंगा की तरफ से आप देखो हाईएस्ट विकेट्स आई हैं, तेरह विकेटें। हेजलवुड को दस विकेटें मिल गई हैं, हर्षल को दस विकेटें मिली हैं, जबकि हेजलवुड पांच ही मैच खेले हैं दोस्तों, और हर्षल ने खेले हैं लगभग आठ मैच। ठीक है, मोहम्मद सिराज को यहाँ पे मिली हैं दोस्तों आठ विकेटें, लास्ट मैच में ये दो विकेट लेके गए थे, इनमें से एक नारायण की थी। आकाशदीप पांच विकेटें और मैक्सवेल एक, डेविड विली एक विकेट। मुझे माफ़ करना, मैंने सिराज की नारायण की विकेट बता दी, वो अश्विन की विकेट थी। ठीक है, तो एक बॉलर की विकेट थी लगभग आप कह सकते हो, बॉलिंग ऑलराउंडर। यहाँ पे मोहम्मद सिराज ने अश्विन को आउट किया था और इससे पहले चलता किया था बहुत ही इंपॉर्टेंट ओपनर देवदत्त पडिक्कल को। फुल स्टैट्स प्लस इन्फो दोस्तों अब आप देख सकते हो यहाँ पे हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड रखा गया है। अगर आप यहाँ नोट करेंगे ना, कोई भी प्लेयर का रिकॉर्ड मिस नहीं किया गया, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, सबको ध्यान रखें। रजत पाटीदार का भी एक बार रिकॉर्ड देख लो, बाई चांस ये मुझसे एडिटिंग के टाइम पे रह गया था तो वो भी मैंने डाल दिया है, आप चेक जरूर कर लें। अभी दोस्तों मैं यहाँ पे आपको लेके चाहूँगा लास्ट ईयर की परफॉर्मेंस, जहाँ बेंगलोर के पिछले साल के सुपरस्टार्स आप देख सकते हो। देखो फाफ चेन्नई से आए, लेकिन कहीं ना कहीं बहुत अच्छा खेले थे, ऑरेंज कैप की रेस में थे गायकवाड़ अपने ओपनिंग प्लेयर जो चेन्नई का था उनके साथ ही। इस बार दोनों थोड़ा सा अच्छा नहीं कर रहे, बट फाफ, मैक्सवेल, विराट तीनों ही इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। इसके अलावा बॉलिंग में हर्षल, सिराज, हेजलवुड और इवन अब तो आपको पता है इनके पास जो स्पिन गेंदबाज हैं उनको हसरंगा को आप नहीं डिस्काउंट कर सकते क्योंकि one of the main bowlers हैं। तो ये दोस्तों बनती है दोनों टीम्स और काफ़ी हद तक अब हम बात करेंगे मैचअप्स के ऊपर कौन किसको आउट करता है।
फाफ डु प्लेसी का देखो, पहले बेंगलोर के बल्लेबाज हम देखेंगे गुजरात के बॉलर्स के आगे। फाफ डु प्लेसी का थोड़ा सा स्ट्रगल निकल के आया मोहम्मद शमी और राशिद के आगे। ये दो प्लेयर्स ने इनको रोक के रखा है। अगर आप देखोगे फाफ ने फिर भी रन किए हैं मोहम्मद शमी को, लेकिन राशिद के आगे तो वो बिल्कुल रन भी नहीं कर पाए और दो बार आउट भी हुए हैं। तवतिया ने भी उनको एक बार आउट किया, फर्गसन को उन्होंने छोड़ा नहीं, तेईस गेंद में फिफ्टी वन रन मार दिए। विराट देखोगे अगर आप लॉकी फर्गसन के आगे इन्होंने भी रन किए हैं तो लॉकी को तो दोनों ने रन कर दिए। मोहम्मद शमी ने चार बार इनको आउट किया, राशिद ने इनको एक बार आउट किया है। अजारी ने इनको तीन बार वनडे में आउट किया। मुझे याद है ये रिसेंट सीरीज़ की ही बात है, वेस्ट इंडीज़ इंडिया की 2022 में ही जो सीरीज़ हुई है। सो विराट कोहली अल्जारी से भी तंग हैं, राशिद और मोहम्मद शमी ने तो दोनों ही ओपनिंग कॉम्बिनेशन को तंग किया है, तो ये ज़रूर रिकमेंडेड रहेंगे। मैक्सवेल साहब भी मोहम्मद शमी और राशिद को एक एक बार विकेट देके गए हैं, तो ये भी चीज़ देखो। इवन दिनेश कार्तिक मोहम्मद शमी के आगे अच्छा खेले हैं, लेकिन दो विकेट तो दिया है ना, चाहे तेज़ी से खेले हों। राशिद के आगे दो विकेट है, थोड़ा स्लो भी खेले हैं। शबाज अहमद शमी के आगे एक विकेट, फर्गसन के आगे एक विकेट। तो अगर आपने नोट किया हो तो खान साहब और मोहम्मद शमी हर किसी को तंग कर रहे हैं बेंगलोर की बल्लेबाजी में। जबकि गुजरात के बल्लेबाज देखते हैं बेंगलोर के बॉलर्स के आगे, तो शुभमन गिल एकमात्र बॉलर हर्षल पटेल पे आउट हुए हैं और ग्यारह गेंद में बारह रन किए हैं। बाकियों के आगे अच्छा खेले हैं, पर्टिकुलरली सिराज के आगे ओपनिंग कॉम्बिनेशन में ये आप देख सकते हो। लेकिन सिराज ने दो बार चलता किया है रिद्धिमान साहा को और हर्षल ने भी दो बार चलता किया है रिद्धिमान साहा को। उन्हीं हर्षल पटेल ने पांड्या को भी दो बार आउट किया। तो जहां पांड्या का आप देख रहे हो स्ट्रगल आ रहा है हर्षल के आगे, गिल का थोड़ा सा हर्षल के आगे, साहा का आ रहा है सिराज और हर्षल के आगे। ये भी ओपनिंग में आपको देखने को मिल जाएंगे, सिराज ओवर करते हुए और साहा बल्लेबाजी। मिलर साहब देखोगे सिराज के आगे एक विकेट है, मैक्सवेल के आगे एक विकेट है और left hand batsman right arm off spinner के आगे वाला मैचअप, दोनों एक दूसरे को अच्छे से जानते हैं। पंजाब में इनकी शुरुआत हुई थी एम एंड एम शो से, आपको याद होगा, लेकिन मैक्सवेल ने तंग किया है मिलर को। तो वतिया साहब सिराज को एक विकेट दिए हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ इस मैचअप्स के थ्रू आपको कुछ हेल्प हुई होगी। दोस्तों मैंने वीडियो लिंक कल का यहाँ पे डाल दिया है गिव अवे विनर्स निकालने के लिए, जिनको टेन थाउजेंड रुपीज़ मिलने वाले हैं। किन्हीं दस विनर्स को मिलेंगे हज़ार रुपये, यानी टोटल टेन थाउजेंड का गिव अवे आपके लिए होने वाला है। जस्ट मेंशन करना होता है आपको अपना Exchange22 का फैंटेसी नेम, जो आप Exchange22 डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करके इजीली कर सकते हैं। आपको फैंटेसी नेम आपका वहां पे रखने का ऑप्शन मिलेगा। साथ में कल मैंने कीवर्ड को ही कीवर्ड रखा था, तो कोई ना कोई आपको मैं वीडियो में कीवर्ड बताता रहता हूं, जिसे आपको अपने कमेंट में मेंशन करना होता है फैंटेसी नेम के साथ। कल मिला के अगर आप देखोगे 539 कमेंट्स थे। चलिए विनर पिक कर लेते हैं। सिर्फ 539 कमेंट्स थे कल, जिन्होंने लाइक भी किया, कमेंट भी किया और कीवर्ड भी मेंशन किया। तो पहले विनर ये भाई निकल के आ रहे हैं जिनका फैंटेसी नेम है मैनक 90। अगले विनर निकल के आए हैं लाडी सोहेल। ये मैं एक्चुअली पंजाबी रीड कर सकता हूँ, जो नहीं रीड कर सकते तो लाडी सोहेल नाम है इनका। थर्ड विनर बने हैं उज्जवल जी। देन विनर बने हैं सुदर्शन जाधव। देन बने हैं अक्षय यहाँ पे विनर। देन विनर बने हैं गजेंद्र मीना। देन विनर बने हैं संदीप सिंह। देन विनर बने हैं अंशुमन सैनी। देन विनर बने हैं विवेक कुमार साहू। दोस्त आपका आ गया नंबर आज।
देन विनर बने हैं मुकुल। दोस्तों मैं नहीं जानता मैंने नौ, दस या ग्यारह विनर कितने निकाले हैं, काउंटिंग में थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है। नौ है तो एक और विनर एक्स्ट्रा नेम कर देंगे, दस है तो बहुत बढ़िया, ग्यारह है तो भाई मुकुल भाई की पार्टी अगर वो इलेवंथ है तो ठीक है। चलिए अब हम आगे की टीम करते हैं। दोस्तों जब आप आएंगे टीम सिलेक्ट करने, विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दो इनफॉर्म wicket keeper, last match को मद्देनजर रखते हुए साहा ने अच्छा खेला था और दिनेश कार्तिक टूर्नामेंट में बढ़िया कर रहे हैं। हालांकि दिनेश कार्तिक थोड़ा सा लोअर ऑर्डर में आ रहे हैं, अगर आप देखोगे वो फिनिशिंग के तौर पे ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं, उनको ज़्यादा गेंदबाजी नहीं खेलने को मिल रही, जबकि साहा अपॉर्चुनिटी पूरी है क्योंकि ओपनिंग पे है। मैं मान सकता हूं कि दिनेश कार्तिक भी ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं साहा से, लेकिन अपॉर्चुनिटी को देखते हुए मैंने रिद्धिमान साहा को ही प्रेफर किया है। आप चाहो यहाँ दिनेश को भी ले सकते हो। अनुज रावत अब नहीं खेले लास्ट मैच में, विराट कोहली को ओपनिंग करवाई गई, मैथ्यू वेड नहीं खेले, रहमानुल्लाह गुरबाज को अभी तक मौका नहीं मिला। जबकि दोस्तों बल्लेबाजी में फाफ डुप्लेसी ये तो की रहेंगे दोस्तों, मैं मानता हूँ दो ही मैच में चले हैं, लेकिन परफॉर्मर अच्छे हैं और फाफ को मैंने बैक किया है। फाफ के साथ साथ मैंने शुभमन गिल जो कि गुजरात के ओपनर है, इनको भी बैक किया है। परफॉर्मेंस आई है दो मैचेस में, इस ग्राउंड पे जो इकलौता मैच है उसमें 96 रन भी आए थे। देन दोस्तों मिलर और विराट कोहली हैं, ज़्यादा लोगों ने मिलर को लिया है, इसमें कोई शक की बात नहीं है कि मिलर का रिसेंट फॉर्म विराट कोहली के मुकाबले काफ़ी बेहतर है, लेकिन मैंने विराट कोहली को ही लिया। आधा क्रेडिट का बात नहीं है, बात यह है कि विराट कोहली अब ओपनिंग पे आ रहे हैं और मैंने थोड़ा सा उनको प्रेफर किया है। इनकी जो कमी निकल के आ रही है वो शमी के आगे निकल के आ रही है और राशिद के आगे, और गुजरात की बॉलिंग ऐसी नहीं है जो आपको आसानी से रन करने दे, लेकिन मैंने विराट कोहली को अपनी टीम में रखा है। आप चाहो रिस्क ना लेना तो आप मिलर को रख सकते हो, मैंने विराट कोहली को लेकर ही चलना थोड़ा ज़्यादा बेहतर समझा है। अभिनव मनोहर को अगर आपको लेना है तो ये आपको समझ के चलना होगा, ये बहुत थोड़ा सा आप कह सकते हो रिस्की मूव होगा, लेकिन ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो बिकॉज कुछ नहीं पता इनको टू डाउन पे प्रमोट कर दिया जाए। सुयश नीचे आ रहे हैं, रजत पटीदार वन डाउन आ रहे हैं। अगर आपको सुयश लेना है इनसे बेहतर है कि आप रजत पटीदार लें, क्योंकि ये वन डाउन पे तो आएंगे, इनको बल्लेबाजी की अपॉर्चुनिटी तो मिलेगी कम से कम। ये चीज़ देखते हुए रजत पटीदार को ज़्यादा ट्राई करो प्रबुद्ध देसाई के ऊपर। साई सुदर्शन अब नहीं खेल रहे, प्लेयर बढ़िया है लेकिन खेल नहीं रहे। रदरफोर्ड, महिपाल लोमरोर, यहाँ पे फिन एलन और ना ही गुरकीरत सिंह मान खेल रहे हैं। भैया अगर लबरौर आ जाएं तो ग्रैंड लीग में सीधी सीधी पिक है, आईपीएल में हाफ सेंचुरीज भी लगा चुके हैं और काफ़ी तगड़े हिटर हैं, राजस्थान के लिए कप्तानी करते हैं। राजस्थान रॉयल्स की बात नहीं हो रही, राजस्थान की स्टेट टीम की बात हो रही है। ऑलराउंडर्स में आपको हार्दिक पांड्या भी देखने को मिलेंगे, Glenn Maxwell, Shahbaz Ahmed, Rahul Tewatia, Vijay Shankar, David Willey और रवि श्रीनिवासन, साई किशोर अभी नहीं खेल रहे। ये अगर बाई चांस खेल जाएं एज लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, क्यों इंपॉर्टेंट है मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, due to amount of right handers in Bangalore की लाइनअप। अब दोस्तों अगर आप देखो यार हार्दिक और मैक्सवेल ही सेफ पिक्स हैं, मैंने इन्हीं दोनों को सिलेक्ट किया है, लेकिन हार्दिक की बॉलिंग उतनी नहीं आएगी, लग तो यही रहा है। तो एक डिफॉल्ट ऑप्शन जो पहले कप्तानी के लिए हार्दिक रहते थे, अब वो बात नहीं है। बल्लेबाजी के तौर पे करना चाहो तो अलग चीज़ है, मैक्सवेल भी आपको देखने को मिल जाएंगे। डिफरेंशियल के तौर पे आप शहबाज अहमद को भी ले सकते हो। दोस्तों गुजरात की टीम में लेफ्ट हैंड बैट्समैन आपको डेविड मिलर बीच में मिलेंगे, फिर तवतिया, लेकिन राइट हैंड बैट्समैन को शहबाज काफ़ी ओवर करवाते हैं, जबकि लेफ्ट हैंड बैट्समैन को मैक्सवेल ज़्यादा डालते हैं। तो मैक्सवेल की बॉलिंग की भी उम्मीद है इस मैच में, शहबाज को हो सकता है स्टार्टिंग में एक दो ओवर करवाए जाएं। मैं दोस्तों बॉलिंग पे चलता हूँ, जहां आज आपको पाँच से छः बॉलर बहुत बेहतरीन मिलेंगे। For example Mohammed Shami one of the good bowlers, Josh Hazlewood एक again good bowler, Rashid Khan good bowler. इसमें मैं राशिद और हेजलवुड और हसरंगा, ये तीन सबसे पहले पिक कर लूंगा। ये दोनों तो स्पिन से अपनी बहुत तंग करते हैं और ये आफ्टरनून मैच है तो मैं दोनों स्पिनर्स को रख रहा हूँ। हेजलवुड भी आपके लिए काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, साथ में मैंने हर्षल पटेल को लिया है, ठीक है। तो ये जो चार बॉलर हैं, ये चार तो मैं अपनी टीम में रखने ही वाला हूँ। हर्षल का कम सिलेक्शन है लेकिन कुछ बल्लेबाजी तो करते ही हैं, लेकिन मेन गेंदबाज भी हैं जो डेथ में बॉलिंग करते हैं। इन चार के अलावा दोस्तों मोहम्मद शमी एक सेफ ऑप्शन है, लेकिन अगर आप दोस्तों यहाँ बैक कर रहे हो और कप्तानी दे रहे हो फाफ और विराट में से किसी को, तो शमी को फिर थोड़ा लेना रिस्की हो जाएगा। फिर उस केस में आपके पास सिराज हैं, लेकिन वही बात आ गई, सिराज भी स्टार्ट के ओवर करते हैं और आप यहाँ बैकिंग क्या कर रहे हो, साहा और शुभमन गिल की भी। तो उस केस में अल्जारी जोसेफ, लॉकी फर्गसन थोड़े सेफ पिक्स हैं, यश दयाल थोड़े से आप कह सकते हो रिस्की ही हैं क्योंकि वैसे तो प्रेशर इतना क्रिएट कर देती है गुजरात की टीम की विकेटें मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे टोटली आप फिफ्थ प्लेयर जो फिफ्थ बॉलर है या फिर एक और बल्लेबाज चाहिए वो आप अपनी कॉल कर सकते हो। मैंने फॉर द टाइमिंग रिस्क लेते हुए लॉकी फर्गसन को पिक किया। दोस्तों लॉकी, अल्जारी और शमी में आप अपना पिक कर सकते हो। यार अगर आप देखोगे ना गेम कैसे बन रही है, एक मैच में ज़्यादा विकेट ले रहे हैं शमी, एक मैच में लॉकी फर्गसन, तो ये देख के चलना। मैंने अपनी कप्तानी दोस्तों यहाँ पे दी है ग्लेन मैक्सवेल को, मुझे लगता है इस मैच में कुछ ओवर भी डाल सकते हैं। वाइस कैप्टनसी के लिए Hardik Pandya is a safe pick, but मैं यहाँ पे वाइस कैप्टन राशिद खान के साथ गया हूँ। मैं फिर बता देता हूँ, कप्तानी मैंने मैक्सवेल को, वाइस कैप्टनसी राशिद को दी है। डिफॉल्ट ऑप्शंस पे जाना है तो हार्दिक पांड्या काफ़ी लोगों के कैप्टन रह सकते हैं जो सिलेक्शन बेस्ड जाएंगे, तो आप यहाँ पे हार्दिक को भी कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से ये जो तीन है, ये तीन प्लेयर्स बेस्ट सीवीसी रहेंगे इस मैच में, ठीक है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के थ्रू आपको कुछ सीखने को मिला। अगर आपको लगता है आपको कुछ हेल्प हुई है, आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट में दे रखा है। इवन दोस्तों आपको ये बताना चाहूँगा कि जो लोग यूट्यूब पे हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तभी आएगी। जरूर सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन प्रेस करके रखें।